माय क्यूटीज़ तो मैं मॉर्निंग में बनने वाला झटपट ब्रेकफास्ट लेकर आई हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। सो उसके लिए हमने कढ़ाई चढ़ा लिया है एंड हमने उसमें ना छोटा छोटा सा प्याज और मिर्चा काट के डाल दिया है। अभी हमने इसे गोल्डन ब्राउन होने तक छोड़ देना है और ये इतना ज़्यादा जल्दी से बन जाता है, बहुत ही टेस्टी होता है। सो अब हमने ना इसमें हल्दी डाल दिया है। तो मैं मैं ना मोबाइल हाथ में पकड़ी थी तो थोड़ा आगे पीछे हो जा रहा है, सो प्लीज़ मैनेज करिएगा। और उसके बाद हमने डाल दिया है थोड़ी सी शिमला मिर्च, वो भी बहुत छोटी छोटी सी कट करी हुई, बहुत बड़ी बड़ी कट करोगे तो खाने में आएगी तो उतना मज़ा नहीं आता। सो उसके बाद जो थोड़ी बची हुई शिमला मिर्च थी ना, उसके साथ ही मैंने मटर डाल दिया है। एंड ये मटर ना मैंने आ, जो है मार्च में रखी थी और अभी तक मेरी फ्रिज में चल रही है। सो उसके बाद हमने यहाँ पर ले ली है मूंगफली एंड उसको हम ना अच्छे से तवे पे भूंजेंगे बिकॉज़ हम डीप फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि हमें ऑयली नहीं बनाना है, क्योंकि मॉर्निंग ब्रेकफास्ट है तो हम ज़्यादा ऑयली नहीं खाते। तो यहाँ पर ये सारा भुंज रहा है और अच्छे से ये जब पक जाएगी ना इसकी मटर तो हम इसमें आगे मिर्च डालेंगे। लाल मिर्च मैंने डाली है बहुत ही थोड़ी सी क्वांटिटी में क्योंकि सुबह में ज़्यादा कड़वा नहीं खाना चाहिए। एंड यहाँ पर हमने लाल मिर्च डाल दी है एंड यहाँ पर हम धनिया पाउडर डाल रहे हैं। और उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा मतलब अच्छा भी लगना चाहिए बट कड़वा नहीं होना चाहिए। ऐसा आपको अपने घर के अकॉर्डिंग टेस्ट बनाना चाहिए। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो आप थोड़ा इसका मिर्चा वगैरह ना कम कर सकते हो। सो यहाँ पर हम नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी वाला नाश्ता एक बार ज़रूर बनाइएगा और बहुत ही ना फटाक से बन जाता है। सो हमारे घर जो मोटी वाली सेवई होती है ना, उसको हम ऑलरेडी फ्राई करके रखते हैं घी में, तो उसको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फिर। सो यहाँ हमने डाल दी है मटर, टमाटर। अब हम टमाटर को भी अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर टमाटर को ना हम पकाने के लिए थोड़ी देर छोड़ देते हैं और यहाँ पर हमने तवा गरम कर लिया। हमारे घर लोहे की कढ़ाई और लोहे का ही तवा यूज़ होता है। सो ये मत कहिएगा ये क्या काले काले कढ़ाई तवे हैं। सो इसमें आयरन होता है भरपूर, तो यही यूज़ होता है। सो अब हमने इसमें मूंगफली डाल दी क्योंकि हम घी तेल वगैरह में मूंगफली नहीं फ्राई करने वाले और ऊपर से हम जो है ना स्प्रिंकल करेंगे जब हमारी सिवई, नमकीन सिवई बन जाएगी। सो इसे हमने भूनने के लिए ना तवे पे छोड़ दिया है। और दूसरी तरफ ये देखिए हमारी सब्ज़ी से ऑयल निकल आया है। बहुत थोड़ा सा डाला था बट वो भी निकल आया है क्योंकि धीमी आंच में सब्ज़ी पक रही है। तो ये बहुत ही सिंपल सी इंग्रेडिएंट से बन जाता है। सो यहाँ पर हम जो है किसान का टोमेटो केचप यूज़ कर रहे हैं। आपके घर जो सा हो ना वो यूज़ करो। तो ये ना थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में हमने डाला है बिकॉज़ इसमें थोड़ी सी सिवई, नमकीन सिवई के साथ ना ये सॉस बहुत अच्छा जाता है खाने में, बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। सो ये देखिए हमारा ये सामान पक गया है। सो ये सिवई ऑलरेडी हम डिब्बे में भून के रखते हैं ताकि जब हमें बनाना हो तो हम झटपट से बना लें। सो यहाँ पर हम सिवई डाल देंगे और उसे थोड़ी देर पकाएंगे एंड देन उसके बाद ना हम इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा पानी डाल के थोड़ी देर के लिए इसे हम ढक देंगे। तो ये ना आपको ऐसे जैसे भुजिया वाली दाल मोट आती है ना, वैसा टेस्ट आता है। बहुत ही मेरे घर में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद है। एक बार मेरे कहने पे ट्राई करिएगा और पसंद आए तो कमेंट ज़रूर करिएगा कि काफ़ी अच्छी बनी थी या ख़राब बनी थी, जो भी कमेंट आपको करना हो करिएगा। पसंद आने पे तो आपको सब्सक्राइब कर ही देना चाहिए I think. So subscribe भी कर दीजिएगा और दूसरों के साथ शेयर करिएगा ताकि इतना टेस्टी झटपट बनने वाला नाश्ता ना आपके जानने वाले भी बना सकें। सो यहाँ पर ये देखिए मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है। सो सॉस वगैरह ना सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया। बहुत ही थोड़ी क्वांटिटी में हम पानी डालेंगे। पानी इतना डालेंगे ना कि सिवई के ऊपर से ज़्यादा दिखाई नहीं दे। तो आप ये देखिए हमने बस इतना पानी डाला है कि सिवई में मिक्स हो गया है। सो अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। इधर हमने इसको ढक दिया थोड़ी देर के लिए चला के, और उधर क्या करेंगे हम कि जो हमारी मूंगफली तवे पे रखी है उसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल ड्राई फ्राई करेंगे। सो ये देखिए अभी हमने इसे ढक दिया। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट गैस पे। सो ये देखिए फ्लेम भी हमने धीमी कर दी है इसकी। और अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट गैस की तरफ। सो यहाँ हमारी मूंगफली भी भुंज गई है और इसके उसको ना थोड़ा सा हाथ से हम रब करेंगे तो इसका छिलका भी निकल जाएगा आराम से। मतलब ये काम आप जो है मूंगफली ठंडा होने के बाद करिएगा, अदरवाइज़ आपका हाथ जल जाएगा और आप बोलोगे shilpy ने तो यार यही बोला था, मैंने तो कर दिया, मेरे तो हाथ जल गए। सो प्लीज़ मुझे बिल्कुल ब्लेम मत करिएगा। तो इसको ठंडा होने के बाद ही आप इसे रब करिएगा, अदरवाइज़ आपके हाथ जल सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर ये मूंगफली बिल्कुल ड्राई भुंज गई है, आपका नाश्ता ऑयली भी नहीं है। सो अगर आप डाइट करते हो तो भी आपके लिए बेस्ट है। सो यहाँ हमारी सिवई बनके रेडी हो गई है। तो अभी तो ये कढ़ाई में ही है। तो ये देखिए यहाँ मूंगफली के ऊपर से कवर निकाल दिए गए हैं और झटपट बनने वाली सिवई आपके सामने आ गई है। चलिए इसे थोड़ा सा गार्निश करते हैं। तो गार्निश करने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली, जिसे हमने आपके साथ शेयर किया कि हमने कैसे भूंजा है। और उसके बाद हम डालेंगे थोड़ी सी आलू भुजिया, क्योंकि जब आप खाओगे ना कुरकुरा कुरकुरा टेस्ट आता है, आहा दिल खुश हो जाएगा आपका खाने के बाद और मुझे thank you thank you को कहो मतलब कहते रहोगे। सो, कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और इतना टेस्टी लग रहा है, मुझे लग रहा है मैं कल फिर से इसको बना लूँ। सो, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और अपनों को ये बना के टेस्टी टेस्टी खाना खिलाते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय, टेक केयर।